जग रूठे चाहे सारा मेरा शाम ना रूठे चुपे और जी ओंपे जब तक शाव तेरा दरबार तुपे मेरे शाव, मेरे शाव कितने लोगों की घर पर लट्टू वोपाल जी की सेवा होती है यहाँ पर जितने लोग विराज माल हैं सभी के या होती है तो कल सेक नियम और चालू करना जब ठाकूर जी को शिंगार आधी कर रहे हो नहला रहे हो उनकी सेवा कर रहे हो इत्र सेवा कर रहे हो तो गुन गुनाईएगा संग में जगरू थे जाए सारा मेरा शाओ और जियू मैं जब तक शाओ तरवाल न चुते और जियू में जब तक शाओ तरा दरवाल तुमें मेरे शाओ, मेरे शाओ, मेरे शाओ मेरे जा इक तेरे भरोसे पर वैंदे ये भाव जब लिख रहा था स्री जी की कृपा से तो ऐसा भाव था कि इसका संसार में ऐसी प्रचार करना है कि एक एक व्यक्ति के दिल का भाव हो ये तो आप सभी को कहना है इक तेरे भरोसे पर मैंदे अपनी ये नाव चलाई है नाखो तूफा आए लेकिन मेरी नाव ने मंजिल पाई है तेरे हाथ से मेरी ये पतवार लचूटे तेरे हाथ से मेरी ये पतवार लचूटे और जियू मैं जब तक शाम रभार लचूटे और जियू मैं जब तक शाम रभार लचूटे ने जब तक शाम रभार लचूटे चलते चलते गिर जाता हूँ इस वक्त भी अपने पास खड़ा मेरे शाम तुझे ही पाता हूँ हर किसी के जीवन में सुख और दुखाते रहते हैं क्योंकि सुख और दुखी जीवन का इसनी नाम हूँ लेकिन जो सुख में भी शुकराना करता रहें दुख में भी शुकराना करता रहें एक बात यादा रही है श्री विनोधगरवाल बाउजी की, वेकुंट वासी श्री बाउजी की, उन्होंने एक बहुत जुंदर बात कही दिए, यह योगणात मंदिर में संकिर्तत था तो हम बाउजी के पास बैठे थे, किसी ने प्रशन किया, कि बाउजी सिर्फ सेठो का ही थाकुर रह गया है वसाँ सिर्फ सेठों का इठाकुर रह गया है बाउजी के पास बैठा एक संसर उन्हों ने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि कि सिर्फ सेठों का है बूले आप विहारी जी चले जाओ इतने महेंगे महेंगे भोग है केवल रही जी पवास है आई बूले किसने का है विहारी जी में जाकर के आपके घर जो लट्डू गोपाल है अगर आप उन बिहारी जी में और घर पर विराजमान लट्डू गोपाल में यदि अंतर करते हैं तो अभी आप नर्सरी में नहीं केवल क्रच में हैं अभी बैठना सीख रहे हैं अभी स्कूल की तरफ मुख नहीं हुआ और जिस दिन ये अंतर समाप्त हो गया तो फिर क्या विहारी जी घर पर पकवान बना और ठाकुर जी को पकाते रहा हूँ फिर तुलंत बाण जी ने इक बात और कहीँ क्या कि एक व्यक्ति था बौत साव उकार था चारकुरजी के खूब प्रार्थन किया करता था खूब सेवा किया करता था उसने ठाकुरजी से का ठाकुरजी मैं आप कितनी सेवा करता हूँ अब जीवन के शाम होन चली है आईसी फिर पातो करो कि आपका प्रतेक्ष दर्शन पासको आकुर्जी ने सुपन में आ करके कहा कि सुबा तुझाँ जब समुद्र किनारे सहीर करने जाता है तो ज़रा देखियो कि पीछे मुण करके तुझे हमारे होने का एहसास होगा हमारे होने का क्या होगा एसाइस होगा . शुवा वो व्यक्ति कर गया समुंदर किनारे । जब वो शैर करके लोट रहा था उसने पीछे मूड के क्या देखा ? जहां जहां से वो चल करके आ रहा था। वही कर उसके दो पक्द और दो पक और जो संग संघ में चलते आ रहे हैं दो पग और कितने पग टोटल दो पग ठाकूर जी के और दो पग उस व्यक्ति के बहुत प्रसन्न हुआ येकिन सुख और दुख जो जीवन का ही नाम है इसके भीना जीवन है नहीं सुख है दुख है कभी सुख आगे कभी दुख आगे दुखाया उस व्यक्ति पर कि उस व्यक्ति का कारोवार ठप हो गया बीवी छोड़ गई बच्चे छोड़ गई नोकर चाकर सब छूट गई लेकिन सेर जाना नहीं छोड़ा उसे और क्या देखता है अब वो चार पक की जगा बग रह गए सेवा बरकरार ठाकूर जी की सेवा में तनिक भी कमी नहीं फिर समय बदला फिर पैसा आया फिर कारोवार चमका परिवार आ गया बेटे बहुएं आ गए और पक हो गए आज उसने ठाकूर जी को पकड़ लिया कि तू भी दुनिया की तरह आए दुनिया आई तू भी आगया दुनिया गई तू भी चला गया बोले नहीं प्यारे जब तेरा सही वक्त होता है तो तेरे संग चलता हो इसलिए पदल चार थे और जब बुरा वक्त होता है तो मेरी गोद में होता है पक्त सिर्फ मेरे थे तू तो मेरी गोद में था ऐसा कोई प्राणी नहीं जिसके जीवन में सुख़ दुखनाते हो जब जब पीठों घर खा कर मैं चलते चलते गिर जाता हूँ उस वक्त भी अपने पास खड़ा मेरे शाम तुझे ही पाता हूँ ये कब सम्भव है जब कलेक्टिविटी ओके हो कि फाल्टी यहां हो और एमसी भी वहां गिर जाए दिल से जुड़ी ये तार कभी ये तार न तूटे और जीओ में जब तक शाम तर आप चुझे जीओ में जब तक शाम तेरा दर्वार न तूटे हो अच्छा केवल भजन काई आनन्द ले रहे चाहते हो कि जब तक शाम तेरा दर्वार न चूटे पज़र उठाकर के हाथ फिल्कुशी दे जूटे हुए भूल करके कि यहां पर कोई बैठा है जो मुझे देखकर हसेगा और हसेगा तो हसने रोना वो तो खुश रोना चाहिए मेरे शाह, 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 मेरे बस एक तमना धी मन में जब ये भाव लिख रहेंगे तो मन में आया कि अब स्रीजी से क्या मागा या बहुत कुछ माग लिया श्रीजी से और स्रीजी ने दिया भी खूमेंट खूम दिया या बैठने की अवकात थोड़ी थी लेकिन श्रीजी ने थाकुर्जी ने कर बिठाया थाकुर्जी की कृप्रा से ही बैठे तो ऐसे चीज मांगने चाहिए जो अजर रहे अमर रहे हमारे बाद भी और लोगों भी उसका अनंद लेते रहें क्या कि व्रिंदावन परसाना में चोटी सी मुटिया होने जाए और आप सब की बधाई देते हुए किसी जीने इस पुखार को सुन लिया है बहुत जल्दी हम आप तक ये पैसिस पहुचा देंगे कि जमीन कहां ली गई है जहां पर मेरट के नाम से भप्य आश्रम का निर्मान होने है भप्य आ मेरे शाम ते राही द्यार मिडे भर हाल में पावर रह लेगा बस वरिंदावन का बास मिले अबढ़ने भी पावर लेगा बस वरिंदावन लिकंद मिले बस वरिंदावन का बास मिले अजी सबात मने वाने वालए बताई ना तोमहार व विसे व्रिंदावन लिकंद मिले सरकार कोई गलती हो गई क्या धाकुर जी से आप से कह रहा हूँ आप नहीं जाना चाहते तो हमारे लिए मांग लीजी ना उठाई जरा दुनुहार हुबस व्रिंदावन कावास मिले हुबस परसाने कावास मिले हरी नाम की मस्की किस्मत वाला हलुते हरी नाम की मस्की किस्मत वाला लुते और जीयों में जब तक शाव रादर बाल रचुते मेरे शाव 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 अगर भी हरी लावल कीजे